वेलकम टू कुकिंग शुकिंग विद प्रिया आज मैं आपको रोश्टेट चना बनाना बताऊंगी है न मुझेदार बात क्या आपने सोचा है कि हम काले चने को घर पर ही गर्मा गरम बना कर कैसे का सकते हैं मार्केट से लाते हैं जब तक तो चने ठंडे हो जाते हैं तो हम घर पर बना कर हम इने कैसे गर्मा गरम बना कर खाएंगे इस वीडियो में मैं आपके साथ ड्राय रोश्टेट चना बनाना ही बताऊंगी साथ कुछ टिप्स भी है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी तो आप मेरा वीडियो पूरा ध्यान से देखे साथ मेरे और भी वीड प्राइटी की जुरुत नहीं पड़ेगी तो यहां पर मैंने दो कप नमक लिया है और एक कप चना लिया है इसी से हम चने रोश्टेट करेंगे मार्केट में चने दो साइच के अवेलेबल होते हैं तो हमें छोटे साइच के चने नहीं लेने हैं यह देखिए हमें इस साइ आपको पता है काले चना खाना सेहत के लिए कितना अच्छा गुनकारी होता है काले चने में फाइबर जोगा भरपूर मातरा में होता है काले चना खाने सरीर को उड़जा मिलती है और डाइबिटीस के मरीच के लिए तो काले चने का सेवन करना बहुत ही फायदेमंद होता ह तो सिर्फ 2 मिनिट में हम चना रोज टेट करेंगे तो चलिए वीडियो हम आगे बढ़ाते हैं घेस पर मैंने मोटे पेंदे की कड़ाई लेकिन मोटे पेंदे की लेनी है इसमें मैं नमक डालूंगी गेस को हमें फूल फ्लेम पर ही रखना है और नमक को अच्छे से गरम होने देना है जितना नमक अच्छा गरम होगा चने हमारे उतने ही जल्दी बनकर तयार होएंगे नमक को हमें लगाता चलाते रहना है जब तकि नमक अच्छे से गरम नहीं हो जाए इसको हमें पूरा अच्छे तरह से गरम करना है नमक को हमें फेकना नहीं है, ये नमक बहुत सारी चीज़े बनाने में काम आता है, बेकरी के आइटम जिसे बिस्किट बनाने में और केक बनाने में भी हम इसको यूज में ले सकते हैं, बस इसका कलर चेंज हो जाता है, लेकिन बेक करने में कोई भी प्रोब्लम नहीं आएग तो नमक को भर कर आप ठंडा होने पर एक डिब्य में भर कर रख सकते हैं आप देख सकते हैं नमक अच्छा गरम होने ही लग दिया है अब इसमें हम चने एड कर देंगे और इसको हम हीलाएंगे एक बार फ्लेव को मीडियम ही रखनी है देखिए चने फूटने लग गए आप देख सकते हैं इसको अभी हमें ओड इसी तरफ लगातार चलाते रहना है जब तक कि पूरे चने ने फूट जाएं आप देख सकते हैं काफी हद तक चने हमारे बन गए हैं थोड़े और बनने बाकी है सारी चने अच्छी तरह से हमारे भून गए हैं इन्ने भूने में इस दो मिनिट का समय लगा है, अब इन्हें हम निकाल लेते हैं इस तरह, आप देखें कितने अच्छे बुन कर तयार हुए हैं, इस तरह देखें सारे चाहिए निकाल के प्लेट में ले लिए हैं, आप देखिए चाहिए कितने क्रिस्प्य और करारे बने आवाज आप सुन सकते ह यह देखिए इन्हें आप चाहे तो गरम गरम बना कर भी खा सकते हैं या फिर आप चाहे तो एयर टैक कंटेनर में बंद करके काफी लंबे समय तक भी आप इन्हें रख सकते हैं चना रोश्टर करते समय इतना ध्यान रखना है कि नम्मक अच्छी तरह से बिल्कुल तेज गरम होना चाहिए नहीं तेज गरम नहीं होगा तो हमारे चने बिल्कुल भी नहीं बनेंगे इस बात का अप खास ध्यान रखें दूसरी बात है इनके साइज की तो साइज जो हमें बड़ा ही लेना है आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा मेरे और भी वीडियो आप देखना चाहते हैं या फिर आप मुझे फेस्बूक, इंस्टाग्राम, ट्वीटर पर फोलो करना चाहते हैं तो डिस्क्रेप्शन में दिये लिंक पर क्लिक करके आप मु तेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि आपके चनि कैसे बने हैं, साथ इसाथ अपने ग्रूप्स में अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना नह भूलें, ठेंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो, आपका दिन शूब रहें